आप लोग के लिए ISRO Indian Space Research Organization की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है उनकी तरफ से आप लोग के लिए 5 डेज का एक फ्री ओनलाइन कोर्स लॉंच किया है related to AI, Artificial Intelligence, Machine Learning, Python Program, Data and List का भी एक प्रीमियम कोर्स आप लोग को फ्री में दिया जा रहा है यह live online course है जिसमें आप लोग को ISRO के instructor free of course पढ़ाने वाले है free of course आप लोग course को जोइन कर सकते हो, course complete होने के बाद आप लोग को certificate भी दिया जाता है जिसको आप अपने resume में add कर सकते हो government of India की दरफ से इस course को organize कराया जा रहा है इस वीडियो में हम देखेंगे इस course के लिए आप register कैसे कर सकते हो certificate आप लोग को कैसे मिलेगा और कैसे आप लोग course को complete कर सकते हो वीडियो को last तक आप लोग पूरा देखना दागी सारी step by step पूरी process में आप लोग को समझा सकूँ इन courses के detail आप लोग को ISRO के official website ISRO AdWords website पर देखने को मिल जाएगी जहाँ पे दो course अभी आप लोग के लिए live है एक जो course है वो है course on LIDAR data processing and application जो कि 5 अगस से स्टार्ट होने वारा है बहुत कम टाइम पीरिड है यह जो course वो data analyst से related यह course आप लोग के लिए जिसके registration अल्रेडी स्टार्ट हो चुकी है दूसरा course जो कि आज ही launch हुआ है course on AI ML for Geo data analysis जहाँ पर अगर आप लोग artificial intelligence machine learning के बार में सीखना चाहते हैं तो इस course के लिए रिस्टर कर सकते हो यह जो course है वो 19th अगस से स्टार्ट होने वारा है जिसके लिए आप registration अराम से कर सकते हो लाई में अभी तो दो कोर्स अभी आप लोग के लिए लाइव हैं दोनों कोर्स के लिए आप रिस्टर कर सकते हो चाहो तो एक course के लिए रिस्टर कर सकते हो depending on your skills आप लोग क्या सीखना चाहते हो आप data analyst बनना चाहते हो या फिर AI ML के बार में सीखना चाहते हो या आपके उपड़ डिपेंड करता है दोड़ों कोर्स के लिंक में डिस्क्रिप्शन में आप लोग को दे दूँगा यहां पर जैसे सबसे पहले में आप लोग को कॉर्स के ब्रोश्यर डाउनलोड करके दिखा देता हो इन लिए लगे रिमोर्ट प्रोश्यर देंग यह लोग कर शक्ते हैं यह जोग्राफी बैग्राउंड के उनके लिए काफी बैनिफिशल हो सकता है इस कोर्स के अटेंड करने की कोई भी लिए जिस मेने आप लोग को बदाए कर स्टडी मेटीर वगेरा आप लोग को सब कुछ मिलेगा course के video lecture सब कुछ आप लोग के साथ share के जाएंगे course के रिजिस्टर करें अब ही मैं आपको register करके भी दिखाऊंगा दो तरीके से आप register कर सकते हो दोनों ही तरीके मैं आप लोग को वीडियो में समझा दूँगा एक चीज़ मैं मैं बता दूँँ यहां पे limited seats है limited number of seats तो जितनी जल्दी आप register करोगे उतना ज्यादा फायदा है first come first basis होता है और अगर हम certificate की बात करें तो जो course का certificate होता है वह आप लोग 70% course को attend करते हो course में participate करते हो तो 70% sessions को attend करते हो तो आप लोग को course participation certificate दिया जाता है एक course merit certificate भी दिया जाते है वह कैसे मिलेगा अब आगे वीडियो में आप लोग को समझा दूँगा दो तरीके से आप लोग को certificate दिये जा रहे है यह पहला course था जो आप free में कर सकते हो second course के अगर हम बात करें तो second course चाहते हो mc करना चाहते हो online mode में तो आप लोग के एक और free update है मेरे पास आप लोग college विद्या platform को check out कर सकते हो जहां पर आप लोग को बहुत सारे UG PG और online courses online degrees registered है इनके साथ आप चेक कर सकते हो जो भी डिग्री आप करना चाहते हो यहां भी जिस्ट आप लोग को एक basic सा form फिल करना है for example online MBA अगर आप करना चाहते हो तो एक basic सा form आप फिल करोगे कुछ basic से question के आपको answer करने है उसके हिसाब से जितनी भी university इंडिया में वो डिग्री करवाती है online mode में उन सब की लिस्ट आप लोग को provide कर देते हैं जिससे आपके लिए असान हो जाता है आपको university select करना यहां पर इनके दो important topics आप देख सकते हो आप directly university official से भी connect कर सकते हो और चाहो तो college विद्या की टीम से free audio video counseling भी ले सकते हो इसके लाव आप लोग इनका add to compare फीचर ज़रू try करना जिसमें आप किनी तीन university को एक single click में compare कर सकते हो 30 important factors जैसे कि उस university की fees कितनी होगी university के आपको दिखेगी तो यह बहुत बड़ी confusion होती है बच्चों के लिए placement कौन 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 सी companies देती है और EMI facility नहीं है college इद्या आप लोग को EMI facility provide कर देता है अगर आप लोग को university offer नहीं कर रही है आपके admission से लिए placement तक college इद्या आपका complete साथ देता है और directly लिए आप लोग official websites भी visit कर सकते हो जिससे आप fake website से भी बच सकते हो यहीं से आप directly apply भी कर सकते हो और college इद्या के दूर अगर आप register करते हो तो अभी इनकी subsidy program का भी हिस्सा बन सकते हो जिसमें आप लोग को subsidy भी मिल जाएगी यानि लोग second course को करना चाहते हैं AI ML वाले course को करना चाहते है Python programming के बार में सीखना चाहते हैं वो कैसे इस course में रोल कर सकते हैं तो इस course का भी brochure आप लोग को सबसे पहले download कर लेने हैं सबसे पहले हम देखेंगे इस course में आपको सिखाया जाए क्या क्या जाएगा तो सबसे पहले हैं आप लोग को artificial intelligence AI ML के बार में सिखाया जाएगा डील के बार में सिखाया जाएगा methods in machine learning के बार में आपको सिखाया जाएगा deep learning concepts के बार में आपको सिखाया जाएगा machine learning के concept के बारे में सिखाय जाएगा python programming का किस तरीके से use किया जाता है machine learning में यह भी आप लोग को सिखाय जाएगा जो लोगों को basic knowledge भी python programming की वो लोग भी इस course में इंडॉल कर सकते हैं और सीख सकते हैं python programming का क्या user machine learning models में यह आपको सीखाय जा रहा है इस course में भी आपको सारा study material मिलेगा कोई भी course की फीस नहीं है direct वैसे register करना है जिसमें आपको बदा है कौन-कौन register कर सकता है अगर हम यह बात करें तो जो लोग भी interested है AIML और DL deep learning के बारे में सीखने में वह सब लोग यहां पर register कर सकते हैं इस course में अगर आप computer science data analytics या फिर किसी भी background के student हो अगर आपको interest है AIML के बारे में सीखने में तो इस वाले course के लिए तो सब लोग eligible होने वाले हैं यानि सभी लोग register कर सकते हैं इस course में भी same terms and condition है limited seats है first come first basis है registration link आपको description में मिल जाएगा ऐसे amazing free online courses के लिए आप लोग मारा telegram group भी जोइन कर सकते हो जिसका link में description में दे दूँगा जहां पर अलग से मुझे कोई internship पता चलते हैं गूगल में internship निकली हुई है या फिर कोई free course मुझे पता चलता है online internship पता चलती हो अपना full name वगेरा देखे अगर पहले से registered हो तो already registered पे click करके account बना सकते हो login कर सकते हो जैसे login करते हो सबसे बहले आपको course select करना है जो भी course आप करना चाहते हो अगर यह दोनों course करना चाहते हो तो दो बार registration करना होगा जैसे पास आउट हो graduate हो तो individual registration कर सकते हो यह depend करता है आपके उपर अगर आप exam देना चाहते हो merit certificate लेना चाहते हो तो इस्रो नोडल सेंटर के थुरू ले सकते हो अगर आपको participation certificate चाहिए course का तो individual registration के थुरू ले सकते हो यह basic सा difference है उसके लाग कोई prerequisites नहीं है next कर देना आप लोगों को और यह basic सी personal detail आपको सबसे पहले एड करने है उसका educational detail आपको जो भी college में पढ़ रहे हो जो भी degree कर रहे हो उसकी detail एड करने है professional document detail आपको एड करने है एक photo भी आप लोग के upload होगी आपे और प्लस आपका अधार card identification proof आप एड कर सकते हो passport आड कर सकते हो voter ID card या pen card कोई government ID proof आड कर सकते हो save and other पर click करने and एक basic सा form आप लोग का बन के आजाएगा apply पर click करने जैसे apply पर click करते हो congratulations का message आता है देख सकते हो हम लोगोंने course की application form submit कर दिया है यहाँ पर हम URL भी आपको receive होगा इस URL पर click करने और उसके बाद आप लोग की mail ID और password आपका है उसे आपको login करने इस लोग का learning management system portal है जहाँ पर आप लोग को इस course का access मिलने वाला है यहीं पर आप आप लोग को यह वाला course के लिए हमने register किया तो detail आपको देखने को मिल जाएगी 19 दगस्ते को स्टार्ट होगा तो यहाँ पर आप लोग इस course से login कर सकते हो और पढ़ना कर दो आपको